आज का जो हम लोग का टॉपिक है वो है पेरोल। पेरोल क्या होता है? पेरोल मतलब कंपनी में एम्प्लॉय को जो सैलरी, डीए, एचआरए और टैक्स वगैरह जो उनका डिडक्शन होता है और जो भी अर्निंग और डिडक्शन जितना भी एम्प्लॉय से रिलेटेड जो भी उनका कैलकुलेशन होता है वो हम लोग पेरोल में करते हैं। तो पेरोल का यूज़ हम लोग टैली में कैसे करेंगे, सबसे पहले हम लोग टैली को स्टार्ट कर लेते हैं। ठीक है, टैली को स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग एक कंपनी क्रिएट करेंगे। ठीक है, कंपनी क्रिएट करेंगे, कंपनी का नेम हमने सपोज दे दिया पेरोल, पेरोल के नाम से ही हमने कंपनी बना दिया और कंट्रोल ए से इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। आफ्टर क्रिएट कंपनी सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कुछ भी करने से पहले सबसे पहले फीचर्स में जाएंगे। फीचर्स में जाके हम लोग को यहाँ से अकाउंटिंग फीचर्स में आना है और अकाउंटिंग फीचर्स में आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है मेंटेन पेरोल। मेंटेन पेरोल को यस करना है और फिर उसके बाद नेक्स्ट मेंटेन पेरोल को यस करने के बाद नेक्स्ट जो हम लोग ऑन करेंगे वो है मेंटेन पेरोल, इसको भी यस करेंगे कैटेगरी को। ये दोनों ऑप्शन को यस करने के बाद कंट्रोल ए से इसको एक्सेप्ट कर देंगे। ठीक है, अब क्या करना है, अब हम लोग को जाना है यहाँ से बैक करके हम लोग मेन स्क्रीन पे आ जाएंगे और यहाँ से जाएंगे कॉन्फ़िगरेशन में। कॉन्फ़िगरेशन में जाने के बाद यहाँ हम लोग को मिलेगा पेरोल कॉन्फ़िगरेशन। क्योंकि हम लोग पेरोल से रिलेटेड काम कर रहे हैं तो पेरोल कॉन्फ़िगरेशन में जाके एंटर करेंगे और यहाँ पे जितना भी ऑप्शन है सब ऑप्शन को यस कर देंगे। ठीक है, नाउ बैक. अब आ जाओ आप, सबसे पहला काम हम लोग को मेन इसमें ये गेटवे ऑफ टैली में क्या करना है, गेटवे ऑफ टैली में सबसे पहला काम हम लोग को यहाँ से पेरोल इन्फो में जाना है। पेरोल इन्फो में जाके यहाँ पे आपको यूनिट बनाना पड़ेगा। यूनिट में क्या बनाइएगा, यूनिट में आप क्रिएट करिएगा एम आई एन यानी मिनट्स, और क्या बनाइएगा एच आर मतलब आवर्स। ठीक है, उसके बाद बैक करके इसको कंपाउंड में कन्वर्ट कर दीजिएगा। कंपाउंड मतलब आवर सिक्सटी, मतलब सिक्सटी मिनट्स का एक आवर होता है, वो आप यहाँ पे कन्वर्ट कर दीजिए।
हो गया। अब यहाँ से बैक करिए। बैक करने के बाद अभी हम लोग को यहाँ से क्या करना है, यहाँ से हम लोग को बनाना है अटेंडेंस एंड प्रोडक्शन टाइप। यहाँ पे क्रिएट करिए, क्या क्या बनेगा इसमें, एब्सेंट बनेगा, ठीक है। अगर कंपनी में कोई एम्प्लॉय एब्सेंट करता है तो वो क्या होता है, लीव विदाउट पे, मतलब उसका कोई पे नहीं मिलता है उसको। उसके बाद फिर नेक्स्ट हम लोग का ऑप्शन है कैजुअल लीव। कैजुअल लीव क्या होता है, कैजुअल लीव जो है ये हम लोग का होता है अटेंडेंस लीव विथ पे। मतलब कैजुअल लीव मतलब जो छुट्टी होता है, जैसे 26 जनवरी हो गया, आपका 15 अगस्त हो गया, गांधी बर्थडे हो गया, तो ये सब जो भी है ये सब आपका कैजुअल लीव में आ जाता है। उसके बाद सिक लीव, अगर मेडिकल कोई छुट्टी लेता है वो एम्प्लॉय तो वो सिक लीव में आ जाता है। इसको भी आप चाहे तो अटेंडेंस लीव विथ पे में डाल सकते हैं। उसके बाद एक बना लीजिए ओवर टाइम। ओवर टाइम जो है ये आपका यहाँ से चला जाएगा प्रोडक्शन में। प्रोडक्शन में जाने के बाद यहाँ से आवर ऑफ मिनट्स को ले लीजिए, यस कर दीजिए। ये हमारा बन गया अटेंडेंस प्रोडक्शन टाइप। अब यहाँ से फिर बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पे हम लोग को नेक्स्ट जो करना है वो बनाना है एम्प्लॉय ग्रुप, यानी एम्प्लॉय का जो डिपार्टमेंट है यानी कैटेगरी है। जैसे सपोज यहाँ पे सेल्स डिपार्टमेंट बना दिया, ठीक है, और सपोज फिनेंस डिपार्टमेंट बना दिया, ठीक है। अब यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद अब हम लोग आ जाएंगे एम्प्लॉय में। एम्प्लॉय में यहाँ पे एम्प्लॉय का नेम दिया, उसके बाद एम्प्लॉय का जो कैटेगरी है, एम्प्लॉय जैसे सपोज सेल्स में है तो सेल्स में डाल दिया। और यहाँ पे अभी ये डिफाइन सैलरी डिटेल्स ये बाद में करेंगे। यहाँ पे एम्प्लॉय का नंबर दे दिया, यहाँ पे उसका डिजिग्नेशन दे दिया, डिजिग्नेशन में यहाँ पे दे दिया सेल्स एग्जीक्यूटिव। फंक्शन क्या है उसका, sales, location Garden Reach, gender male, date of birth जो भी होगा एज it is यहाँ पे हम लोग दे देंगे, ठीक है। ब्लड ग्रुप जो भी है उसका, ये सारा डिटेल्स जो है हम लोग इसलिए इनपुट कर रहे हैं ताकि हम लोग को डिटेल्स के साथ जो है प्रिंट आउट मिलेगा इसमें। मतलब जो उसका पे स्लिप आएगा, पे स्लिप में ये पूरा डिटेल्स रहेगा।
और अगर बैंक का डिटेल्स आपके पास है साजिद हुसैन का, तो यहाँ पे यस करके उसका बैंक डिटेल्स भी डाल सकते हैं, उसका अकाउंट नंबर, क्योंकि हम लोग आज के डेट में क्या हो रहा है, एम्प्लॉय को जो है भाया बैंक के थ्रू जो है अमाउंट मिल जा रहा है, तो उसका अकाउंट नंबर, उसका आईएफएससी कोड, उसका बैंक नेम और उसका ब्रांच कोड वो डालना पड़ेगा। फिलहाल नहीं है तो इसको स्किप कर दीजिए, नो करके आगे बढ़ जाइए। Income tax PAN number, employee का जो पैन कार्ड का नंबर होता है वो डालना है, यूआईए नंबर, आधार नंबर, ये सब जो है आपको सारा डिटेल्स कंपनी का, कंपनी में ये सारा एम्प्लॉय का डिटेल्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। पासपोर्ट नंबर, ये सब सब जो भी है सब डिटेल्स आप यहाँ पे उसका डाल सकते हैं। डालने के बाद एंटर करके इससे बाहर आ जाइए। अब यहाँ से बैक करिए, बैक करके अब यहाँ से आप चले जाइए सैलरी डिटेल्स में। सैलरी डिटेल्स में जाके यहाँ पे डिफाइन में जाइए, डिफाइन में जाके यहाँ पे साजिद हुसैन को सिलेक्शन करिए। जैसे suppose first date, first date में हम लोग जो यहाँ पे जो जो चीज़ लेना चाहें, तो अब हम लोग को क्या करना है, हम लोग को सैलरी डिटेल्स से पहले हम लोग को पे हेड बनाना पड़ेगा। पे हेड में जाएंगे, यहाँ पे क्रिएट करेंगे बेसिक सैलरी। बेसिक सैलरी क्या है? Basic salary earning for employee है, मतलब वो एम्प्लॉय के लिए क्या है, अर्निंग है यहाँ पे। उसके बाद वो फिक्स्ड है या वेरिएबल है। अगर बहुत सारी कंपनी में फिक्स्ड होता है, बहुत सारी कंपनी में क्या होती है वहाँ पे डिफरेंस तरीके से वहाँ पे कैलकुलेशन किया जाता है कमीशन बेस पे, तो यहाँ पे फिक्स्ड कर देते हैं फ़िलहाल। और सैलरी हमारा क्या है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, और आप अफेक्टेड नेट सैलरी, इसको यस रहने दीजिए, वो इफेक्टेड रहेगा। बेसिक सैलरी डिस्प्ले में शो करेगा नाम में बेसिक सैलरी। और यहाँ पे आपको क्या लेना है, यहाँ पे आपको लेना है ऑन अटेंडेंस सैलरी जो होता है, यहाँ पे क्या करेंगे, ऑन अटेंडेंस लेंगे। और यहाँ पे सिक लीव को ले लीजिए, ठीक है, डे बाय डे कैलकुलेशन होगा, एंटर करके इससे बाहर आ जाइए। अब यहाँ पे टाइप करेंगे डीए, डीए का फुल फॉर्म भी यहाँ पे हम लोग टाइप कर देते हैं, डीएनएस अलाउंस। ये भी अर्निंग फॉर एम्प्लॉय है, ये वेरिएबल होता है, ये कैलकुलेशन से निकाला जाता है ना, इसलिए यहाँ पे ये वेरिएबल है। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में डाल दीजिए। और यहाँ पे लेना पड़ेगा आपको as computed value. As computed value का मतलब हो गया क्या, यहाँ पे ले लिए स्पेसिफाई फॉर्मूला, मतलब क्या हुआ, बेसिक अगर किसी का दस हज़ार तक का है, अप टू टेन थाउजेंड है, तो उसको परसेंटेज उसका क्या हो जाएगा, फाइव परसेंट। उसका दस हज़ार से बीस हज़ार है तो उसका परसेंटेज कितना हो जाएगा, सिक्स परसेंट, और बीस से ऊपर जितना भी है सबका सेवन परसेंट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दे देंगे H R A. H R A का फुल फॉर्म क्या होता है, हाउस रेंट अलाउंस, ठीक है। एच आर ए जब निकालेंगे ना तो एच आर ए के लिए भी वही अर्निंग फॉर एम्प्लॉय होगा, यहाँ पे वेरिएबल होगा, यहाँ पे वही इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होगा, और यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे ऑन वही लेना है एज कंप्यूटेड वैल्यू, और यहाँ पे फिर वही स्पेसिफाई फॉर्मूला, यहाँ पे बेसिक और उसके साथ यहाँ पे ऐड करेंगे डीए। ये दोनों के ऊपर जो है हम लोग का टेन थाउजेंड से ज़्यादा सैलरी अगर होता है तो परसेंटेज टेन परसेंट हो जाएगा, टेन से ट्वेंटी अगर होता है तो उसका परसेंटेज कितना हो जाएगा, सपोज ट्वेल्व हो जाएगा, और ट्वेंटी से अब जितना भी होगा उसका जो है फिफ्टीन परसेंट हो जाएगा। ये हो गया हम लोग का स्लैब, ठीक है। अब उसके बाद क्या बनाना है, उसके बाद बनाना है प्रोफेशनल, प्रोफेशनल टैक्स, जो अर्निंग है उसके ऊपर एम्प्लॉय का, उसको टैक्स भी कटेगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये होगा डिडक्शन फ्रॉम एम्प्लॉय, टैक्स तो काटा जाता है ना, तो डिडक्शन फ्रॉम एम्प्लॉय में चला जाएगा। और ये जो है आपका ड्यूटीज़ एंड टैक्स, टैक्स कुछ भी होता है तो ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में जाता है, इसको भी वही करिएगा, एज कंप्यूटेड वैल्यू कर लीजिएगा। एज कंप्यूटेड वैल्यू करने के बाद यहाँ पे ऑन स्पेसिफाई फॉर्मूला में जाइएगा, यहाँ पे basic add D A add H R A end of list. अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे अब जैसे आप दे दिए बीस हज़ार से ऊपर अगर होगा तो टू परसेंट, बीस से अगर तीस होगा तो उसका परसेंटेज थ्री हो जाएगा, और तीस से ऊपर जितना होगा फोर परसेंट। एंटर करके यहाँ से निकल जाएंगे। उसके बाद पीएफ यानी प्रोविडेंट फंड, जिसको शॉर्ट में पीएफ बोलते हैं। तो पीएफ जो होता है ये क्या होता है, एम्प्लॉय स्टेटरी डिडक्शन होता है। स्टेटरी डिडक्शन का मतलब हो गया कि ये पैसा जो डिडक्ट हो रहा है वो बाद में इसको रिफंड मिलता है एम्प्लॉय को, लेकिन टैक्स रिफंड नहीं मिलता है। टैक्स तो कट जाता है, वो गवर्नमेंट के पास चला जाता है, लेकिन ये जो पीएफ जो है ये बाद में आपको रिटर्न आ जाता है, ठीक है। मतलब अगर आपका एक रुपया अगर सैलरी से कट रहा है तो रिटायरमेंट के वक्त आपको जो पीएफ या प्रोविडेंट फंड मिलेगा वो डबल होके मिलेगा, ठीक है। ये पीएफ कंपनी में हर एक कंपनी, जिस कंपनी में आप जॉब कर रहे हो, एम्प्लॉय जो जॉब कर रहा है तो कंपनी वाले का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है ये अमाउंट को गवर्नमेंट के पास जमा करना, यानी पीएफ ऑफिस में जमा करना पड़ता है। तो ये हो गया एम्प्लॉय स्टेटरी डिडक्शन। तो ये हो जाएगा करंट लाइबिलिटीज़, ठीक है। और यहाँ पे फिर उसी तरह से Same specify on specify formula ले लीजिएगा। लेने के बाद यहाँ पे बेसिक, फिर ऐड में क्लिक करिए, डीए, फिर ऐड में क्लिक करिए, एचआरए, ये तीनों के ऊपर आपका ये कटेगा। अब यहाँ पे जैसे दे दिया भाई बीस हज़ार से अगर ऊपर है तो इसका स्लैब जैसे वन परसेंट, बीस से तीस है तो इसका परसेंटेज हो जाएगा टू परसेंट, और तीस से ऊपर जितना भी है फोर परसेंट, ठीक है, ये भी हो गया आपका। अब आप यहाँ से बाहर आइए, बाहर आके अब आपको जाके सैलरी डिटेल्स को सेट करना पड़ेगा। सैलरी डिटेल्स में जाके यहाँ पे डिफाइन में जाइएगा। डिफाइन में जाने के बाद यहाँ पे साजिद हुसैन का हम लोग जो है सैलरी डिटेल्स को डाल रहे हैं। जैसे यहाँ पे वन दे दिया, सैलरी डिटेल्स जैसे बेसिक सैलरी आपका सपोज़ हम लोग का पचास हज़ार है साजिद हुसैन का, ठीक है। अब उसका automatically D A, H R A, professional tax और पी एफ एंटर करके इससे बाहर आ जाइए। अब आपको यहाँ से बैक करके फिर क्या करना होगा, बैक करके सीधे यहाँ से आ जाइए पेरोल वाउचर में। अब हम लोग को यहाँ पे वाउचर बनेगा, जिस एम्प्लॉय को हम लोग सैलरी देना चाहते हैं उस एम्प्लॉय का यहाँ पे वाउचर बनाएंगे जाके, यानी कैश में या बैंक में वो डिटेल्स अपना देख लीजिएगा। अगर कैश में दे रहे हैं तो कैश यहाँ पे ले लीजिए। यहाँ पे प्राइमरी कॉस्ट साजिद हुसैन को बेसिक सैलरी जैसे सपोज फिफ्टी थाउजेंड है। अब उसका हम लोग यहाँ से जो डीए निकालेंगे, ऑल्ट सी करके, ऑल्ट सी करेंगे, ऑल्ट सी करके यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड का into suppose five percent enter किया, आ गया। उसके बाद उसका जो एच आर ए होगा, H R A suppose alt C करके बेसिक सैलरी का फिर से देना नहीं है, एरो से ऊपर आ जाइएगा। ऊपर आने के बाद एंड बटन, कीबोर्ड से एंड बटन दबाइएगा। एंड बटन दबा के इसको इरेज करके यहाँ पे टेन परसेंट दे दीजिए। अब एंटर कीजिए, टेन परसेंट आ जाएगा। फिर एंटर कीजिए। अब आपको क्या लेना है, लेना है प्रोफेशनल टैक्स। तो प्रोफेशनल टैक्स के लिए ऑल्ट सी दबाइएगा। ऑल्ट सी दबाने के बाद ब्रैकेट ओपन दीजिएगा और यहाँ पे fifty thousand plus twenty five, मतलब ये वाला, ये तीनों को ऐड करना है पहले ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है, फिर प्लस फाइव थाउजेंड, ये तीनों को प्लस करके उसके ऊपर इंटू आपको दे देना है, सपोज टू परसेंट आप दे दिए। ये एंटर किए, ये भी आ गया टू परसेंट इसका प्रोफेशनल टैक्स। उसका पीएफ में जाइए, पीएफ में जाके फिर ऑल्ट सी प्रेस कीजिए, ऑल्ट सी प्रेस करके फिर से आपको उतना नहीं करना है, एरो से ऊपर चले जाइए, एंड बटन दबाइए, एंड बटन दबा के इसको इरेज करिए, इरेज करके यहाँ पे वन परसेंट कर दीजिए, एंटर कीजिए, ये भी आ गया। उसका end of list, end of list, end of list, एंटर करके इससे हम लोग बाहर आ जाएँगे। बाहर आने के बाद उसका यहाँ से बैक करेंगे। अब इसका हम लोग रिपोर्ट किस तरह से देखेंगे पेरोल का, ये पे स्लिप कहाँ पे जाके बनता है? पे स्लिप बनता है डिस्प्ले में जाएँगे और डिस्प्ले में जाने के बाद यहाँ हम लोग को मिलेगा पेरोल रिपोर्ट। पेरोल रिपोर्ट में मिलेगा स्टेटमेंट ऑफ पेरोल और यहाँ पे पे स्लिप में जाएँगे, सिंगल पे स्लिप में जाके एंटर करेंगे, ये आ गया। यहाँ पे हम लोग को जस्ट यहाँ से प्रिंट पे क्लिक करना है और प्रिंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से हम लोग को यस करना है। यस करने के बाद इसको यहाँ से जूम कर देना है। अब देखिए यहाँ पे पूरा डिटेल्स आ गया। जो यहाँ पे एम्प्लॉय का डिटेल्स हम लोग दिए थे, एम्प्लॉय का डिटेल्स आ गया और यहाँ पे हम लोग का अर्निंग आ रहा है और यहाँ पे हम लोग का डिडक्शन आ रहा है। मतलब ये टोटल अर्निंग हो गया, बेसिक सैलरी, डी और एच आर ए, ये अर्निंग में आ गया और आपका प्रोफेशनल टैक्स और प्रोविडेंट फंड, फंड जो है ये आपका डिडक्शन में आ गया। मतलब इतना अमाउंट जो है आपका अर्निंग हुआ, कितना सत्तावन हज़ार पाँच सौ रुपया जो है अर्निंग हुआ और उसमें से डिडक्शन जो है सत्रह सौ पच्चीस रुपया डिडक्शन हो गया। होने के बाद उस फाइनली जो अमाउंट बचा वो यहाँ पे शो कर दे रहा है। इसको अपना प्रिंट आउट कीजिए, प्रिंट आउट करके एम्प्लॉय को पकड़ा दीजिए एनवलप में करके। इसी तरह से पे स्लिप हम लोग बनाते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, टैली में पेरोल किस तरह से हम लोग क्रिएट करेंगे और पे स्लिप कैसे बनाएँगे, एम्प्लॉय को पे स्लिप किस तरह से देंगे, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का आज का पेरोल का topic. That's all, see you soon.